Question number 8. Find three different irrational numbers between the rational numbers 5 by 7 and 9 by 7. तो हमने example करके देखा था, ना, वा 1 by 7 और 2 by 7 था या 5 by 7 और 9 by 11 है. कर लिए जिए, कोई बात नहीं है. तो 5 by 7 and 9 by 11. 7 से इसको divide करते हैं. ऐसे तो block पता था, आपको चलो कर लिए. जीरो. पाइंट लगा हुआ है. 7 से में जब 49. कर्योर आप 4. सड़ी. 7 से में जब 49. 1. चैसी मन लगा हुआ है. 0 लगाएंगे. फिर 7 बन जब 7. 3. 0. 7 और जब 28. 7 और जब 28. 2. 0. 7 तो जब 14. 6. 0. 7 और जब 56. 4. 0. 7 5 जब 35. 5 0. और 7 से में जब 49. 5 आगया पापस. क्या है? तो यह आपका रिप्वीट हो जाएगा. फिर से बता आओ. 7. 7 जब 49. 1. 7 जब 7. 3. 7 तो जब 28. 2. 7 तो जब 14. 6. 7 जब 56. 4. 7 5 जब 35. 5. आप 5 वापस आगया. तो यह बापस पूरा क्या होना है? रिपीट होना है. यानि के यह आपका रिपीट होना है वापस. ठीक है? फिर 9 को करेंगे. 11 से. तो 0. यह क्या है का 9 0. 11 8 जब 28. 2 0. 11 बन जब जब 11. 8. फिर से 9 0. यानि के 8 1, 8 1, 8 1 आना है? तो यह हो गया. जितने के मैंने डारेक्ट कर दिया, आप लोग लॉंग डिविजन से करके कर ले ना? लॉंग डिविजन तो सीख गए ना? अभी दू-3 बार करके देखे लिए अपने, ठीक है? तो इसके आगे आपको बताने है, between 3 कर दो, क्या है रहा? 0.72428512341, 6, 5, and so on, तुझी भी. दूसरा, 0.7251234281, 3, and so on. 0.7, तुभी 7 और 8 है, तो 7 तो यहां लिखना ही पड़ेगा, 8 मत लिख देना, यह है? और 8 भी लिखना है, तो 8, 0 करके आपके बढ़ जाना, तुझी 8 पन यह है, चलो, 7, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 4, 5, 6, 7, and so on, ठीक है? यह आपके perfect examples है, और चाहो आप कितने में लिख लो, infinite हो सकते झाहो आप.